राधे राधे। प्रिय भक्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि सत्संग में जाने का वास्तविक महत्व क्या है। आप सभी जानते हो और आप सभी सत्संग में, कथा में कभी ना कभी गए होंगे और अक्सर जाते भी होंगे। लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि सत्संग में जाने का वास्तविक लाभ हमें कब मिलेगा? क्या हमें सिर्फ सत्संग में बैठ के वहाँ भजन कीर्तन करके और घर पे आके हमारे स्वभाव में अगर कुछ चेंज नहीं होता है तो क्या ये यही सत्संग है? नहीं। सत्संग का अर्थ तो वास्तव में तभी है कि अगर हमारा सत्संग में जाने के बाद हमारा मन मन में परिवर्तन हो, हमारे विचारों में परिवर्तन हो और हम एक अच्छे इंसान बन सके। इसी से रिलेटेड एक कथा मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। एक बार दो भाई थे। दोनों भाइयों में बड़ा प्रेम था। बड़ा भाई कभी कुछ लेके आता तो छोटे भाई के लिए भी कुछ ना कुछ ज़रूर लेके आता। दोनों के अपने अपने परिवार थे, बच्चे थे। दोनों परिवारों में बहुत ही प्रेम था। लेकिन अचानक कुछ गलतफहमियों की वजह से उन दोनों में एक दिन झगड़ा हो गया, मनमुटाव हो गया, कहा सुनी हुई, बहुत आत्मग्लानि हुई दोनों को और दोनों परिवार आपस में, दोनों परिवारों ने आपस में बोलचाल बिल्कुल बंद कर दी। छोटे भाई ने कुछ गलत शब्द अपने बड़े भाई के प्रति कहे तो उसी को लेके बड़े भाई ने अपने मन में गांठ बांध ली कि आज के बाद मैं इसके घर ना तो कभी जाऊंगा, ना इसकी कभी शक्ल देखूंगा। इस तरीके से दोनों परिवारों में मनमुटाव हो गया। समय बीतता चला गया तो एक दिन जो छोटा भाई था उसकी पुत्री की का विवाह तय हो गया। अब उसने, छोटे भाई ने सोचा कि अब मेरी बेटी की शादी है तो निश्चय ही मुझे बड़े भाई के पास एक बार चले जाना चाहिए, उनको मना लेना चाहिए, आखिर वो बड़े हैं, मेरे भाई हैं। तो वो उनके पास जाता है, अपने बड़े भाई के पास, छोटा भाई। लेकिन बड़ी मिन्नतें कर, करता है कि भैया आप चलो शादी में, आपको सब कुछ संभालना है। लेकिन बड़े भाई का दिल बिल्कुल नहीं पसीजता, वो अड़िग रहता है और अच्छे से बोलता भी नहीं है और साफ मना कर देता है कि मुझे तुम्हारी ना तो शक्ल देखनी है, ना मैंने आपके किसी भी विवाह समारोह में आना है। तो छोटा भाई बड़ा उदास हो जाता है। तो उसके मन में एक विचार आता है कि हाँ, मेरा भाई एक संत के पास जाता है कि मैं उसके, उन संत के पास जाके अपनी समस्या का समाधान ढूंढता हूँ, हो सकता है कुछ उपाय हो जाए। तो छोटा भाई संत के पास जाता है और संत को सारी बात बता देता है कि ऐसे करके कुछ वर्ष पूर्व हमारे मन में मन हमारे दोनों के बीच में मनमुटाव हो गया था, कहा सुनी हो गई थी, लेकिन अब मेरी बेटी की शादी है और मैं अपने बड़े भाई के पास गया था, लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। तो संत उनको आश्वासन देके भेज देता है। कुछ दिनों के पश्चात जब बड़ा भाई संत के पास जाता है तो संत उससे पूछता है कि तुम्हारे छोटे भाई की बेटी की शादी है तो तुम क्या क्या काम कर रहे हो? तो बड़ा भाई साफ मना कर देता है कि मैं तो वहाँ पे जा ही नहीं रहा हूँ। संत बताता है, पूछता है कि क्यों क्यों नहीं जा रहे हो? तो वो कहता है कि ऐसे करके कुछ वर्ष पूर्व हमारे मन में, हमारे दोनों के बीच में मन मुटाव हो गया था, कहा सुनी हो गई थी। तो संत उस, उनको कहता है कि ठीक है, इस सत्संग के बाद तुम मेरे से बात करना, मिलना। तो थोड़ी देर के बाद जब सत्संग कथा समाप्त होती है तो बड़ा भाई संत से मिलता है। संत उनको कहते हैं कि आप ये बताओ कि पिछले हफ्ते मैंने जो कथा कही थी उसमें मैंने क्या बताया था? अब बड़ा भाई सोचने लग जाता है कि कौन सा शीर्षक था, क्या विषय था पिछले हफ्ते, उसको बहुत याद करने पे भी याद नहीं आता। तब संत उनको बताते हैं कि देखो, तुम्हें पिछले हफ्ते की बात भी याद नहीं है, वो कथा याद नहीं है जो मैंने तुम्हें समझाई थी, तुम्हें बताई थी, और तुम अभी भी अपने सगे भाई की उन बातों को दिल से लगाए बैठे हो जो कुछ वर्ष पूर्व हुई थी। मतलब इतने सालों की पुरानी बातों को तुम गले से लगाए बैठे हो, तो तुम्हारे सत्संग आने का कोई फ़ायदा नहीं है। खबरदार जो कल से यहाँ पे सत्संग में आए, मत आना यहाँ सत्संग में। तो वो जो बड़ा भाई था वो समझ जाता है, उसको एहसास होता है कि हाँ, वाकई में जो मैं कर रहा था वो गलत था। मेरे सत्संग सुनने का लाभ ही क्या है अगर मैं अपने विचारों को चेंज ही नहीं कर, कर पाया और मैं इतने सालों की ईर्ष्या को अपने मन में पाले बैठा हूँ, तो सत्संग सुनने का मेरा क्या लाभ है? तब उसको एहसास हुआ कि हाँ, उसकी गलती है और हमें अपने छोटों को क्षमा कर देना चाहिए, उसी में तो बड़प्पन है। उसने अपने भाई को क्षमा किया और उसी शाम वो अपने छोटे भाई की के घर गया। तो दोस्तों, ये कथा हमें कुछ न कुछ हमें एक संदेश देती है और इस कथा में यही संदेश है कि अपने मन विचार शुद्ध होने करने चाहिए हमें, तभी हमारा सत्संग जाने का लाभ है। बोलो जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आपका दिन मंगलमय हो।